Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, त्योहारों का चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे और हिंदुओं के त्योहार जो है वो हम लोगों ने अच्छे तरीके से पढ़ लिए हैं। तो आज त्योहारों से संबंधित ये लास्ट वीडियो रहेगा और आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। सिखों के त्योहार। तो सिखों के मनाए जाने वाले त्योहारों में सबसे ऊपर कौन सा है त्योहार? गुरु नानक जयंती। ठीक है, याद रखिएगा, गुरु नानक जयंती जो है वो सिखों का सबसे प्रमुख त्योहार है और ये पूरी दुनिया में मनाया जाता है कार्तिक पूर्णिमा के दिन। और इस साल जो है गुरु नानक जी की पाँच सौ बावनवीं जयंती जो है वो मनाई भी गई थी। ठीक है, तो इसे जो है प्रकाश उत्सव या गुरु पूरब भी कहा जाता है। तो आपको पता है कि गुरु नानक देव जी का जन्म जो है वो लाहौर में हुआ था, तलवंडी में, है ना। और हर साल जो है यदि हम हिंदू कैलेंडर की बात करें तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन पूरी दुनिया में मनाया जाता है गुरु नानक जयंती, कार्तिक पूर्णिमा को। नेक्स्ट देखिए लोहड़ी। लोहड़ी का त्योहार जो है मकर संक्रांति को मनाई जाती है या उसे एक दिन पहले जो है मनाई जाती है। ये क्यों मनाई जाती है? नई फसल पकने की खुशी में लोहड़ी का त्योहार मनाया जाता है। तो ये त्योहार जो है किस तरीके से मनाया जाता है, इसमें क्या करते हैं कि इस त्योहार में खुली जगह पर आग जलाई जाती है और उसके बाद जो है उसके चारों तरफ जो है डांस वगैरह किया जाता है, गाना गाए जाते हैं और फिर उस पवित्र अग्नि में मूंगफली, गजक, तिल ये डालकर परिक्रमा की जाती है। तो इस तरीके से लोहड़ी का त्योहार मनाया जाता है मकर संक्रांति से एक दिन पहले, और कई लोग जो है मकर संक्रांति को भी लोहड़ी जो है मनाते हैं। नेक्स्ट देखें बैसाखी। तो बैसाखी का त्योहार जो है सिख धर्म के दसवें व अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह ने 13 अप्रैल 1699 को आनंदपुर साहिब में खालसा पंथ की स्थापना की थी। तो बैसाखी जो है क्यों मनाई जाती है? क्योंकि इस दिन गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। तो इसी उपलक्ष्य में जो सिख भाई है वो इस खुशी में हर साल जो है 13 अप्रैल को बैसाखी मनाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए सिखों का प्रमुख त्योहार है गुरु गोविंद जयंती। तो यहाँ पर गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था पौष शुक्ल सप्तमी को। तो गुरु गोविंद सिंह की जयंती मनाई जाती है कब? पौष के माह में।
तो सिखों के जो त्योहार हैं वो इतने ही याद रखिएगा। सबसे पहला गुरु नानक जयंती कार्तिक पूर्णिमा को, लोहड़ी और मकर संक्रांति जो है मनाई जाती है नई फसल के पकने पर, और बैसाखी जो है कब मनाई जाती है? तेरह अप्रैल को, जब खालसा पंथ की स्थापना जो है गुरु गोविंद सिंह ने की थी। और गुरु गोविंद जयंती जो है वह पौष के माह में पौष शुक्ल सप्तमी को मनाई जाती है। उसके बाद देखिए ईसाइयों के त्योहार, तो क्रिश्चियन के मनाए जाने वाले त्योहार हैं। सबसे पहले देखिए ईस्टर, अप्रैल के माह में गुड फ्राइडे के बाद आता है रविवार, तो इस दिन मनाया जाता है ईस्टर। ठीक है, तो इतना ही आप ध्यान में रखें। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ईस्टर कब मनाया जाता है, तो ध्यान में रखें कि गुड फ्राइडे के बाद जो संडे आता है, रविवार आता है, तब ईस्टर मनाया जाता है। तो इससे पहले ये भी जानना जरूरी है कि गुड फ्राइडे का त्योहार जो है वो क्यों मनाया जाता है। तो गुड ईस्टर के रविवार के पूर्व जो शुक्रवार आता है उसको ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था और इस दिन ईसा का शहीद दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इसीलिए गुड फ्राइडे जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण त्योहार है ईसाइयों का, क्योंकि इस दिन ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था। नेक्स्ट देखिए क्रिसमस डे। तो हर 25 दिसंबर को क्रिसमस डे का त्योहार जो है वो मनाते हैं और इस दिन ईसा मसीह का जन्म हुआ था। तो ईसा मसीह के जन्मदिन के उपलक्ष्य में है 25 दिसंबर को हर वर्ष जो है क्रिसमस डे मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए मुस्लिमों के त्योहार। तो मुस्लिमों के त्योहार जो है वह हिजरी संवत पर आते हैं। ठीक है, याद रखना है हिजरी संवत पर आते हैं मुस्लिमों के त्योहार। और हिजरी संवत का जो प्रारंभ है वह हुआ था 622 ईस्वी को, और इसी दिन जो है मोहम्मद साहब मक्का छोड़कर मदीना गए थे, तभी से हिजरी संवत का प्रारंभ माना जाता है। तो मुस्लिम मुस्लिमों के जो त्योहार हैं जिसमें सबसे पहला है मुहर्रम। तो मुहर्रम जो है महीने का नाम भी है, और जिस तरीके से हमारा महीना होता है नवंबर का महीना, उसी तरीके से नवंबर के महीने को यहाँ से ये प्रारंभ करते हैं मुहर्रम। मुहर्रम एक त्योहार भी है और मुहर्रम एक माह भी है। तो हिजरी संवत के जो प्रथम महीना है मुहर्रम, इसमें हजरत मोहम्मद साहब जो कि इस्लाम धर्म के प्रवर्तक रहे, इनके नवासा या पुत्र हजरत इमाम हुसैन ये शहीद हुए थे करबला के मैदान में दुश्मनों से युद्ध करते हुए। तो इनकी स्मृति में जो है वो ताजिए निकाले जाते हैं, ठीक है, मुहर्रम के माह में। तो ये चीज जो है वो आपको ध्यान में रखनी है। और जब ताजिए निकाले जाते हैं तो इस दौरान जो है एक ताशा जो वाद्य यंत्र है उसका भी प्रयोग किया जाता है।
राम सिंह एकमात्र ऐसे शासक थे जिनका ताजिया निकाला जाता है, जो कि जयपुर के शासक रहे हैं। तो ध्यान रखना है कि राम सिंह जो हैं, जयपुर के जो शासक रहे हैं तो उनकी स्मृति में भी ताजिया निकाला जाता है। तो और ये लोग इसमें ताजिए निकालते हैं और इस दौरान जो है वाद्य यंत्र जो है वह भी उसका प्रयोग करते हैं। तो कौन सा वाद्य यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो ताशा जो वाद्य यंत्र होता है उसका प्रयोग करते हैं। तो ये भी ध्यान में रखेंगे। तो मुहर्रम की गमी के मौके पर दस दिन तक जो है ये लोग उपवास भी करते हैं और अंतिम दिन मोहम्मद साहब के जो नाती हैं, नवासे हैं, तो इनकी कुर्बानी के उपलक्ष्य में ताजिए निकाले जाते हैं। नेक्स्ट देखिए रजब माह। तो रजब माह की पहली से छठवीं तारीख को मोइनुद्दीन चिश्ती का जो उर्स है, मेला जो है वह अजमेर में लगता है। तो ये चीज मैंने आपको कई बार बताई भी है। और देखिए जो भीलवाड़ा का गौरी परिवार है वह बुलंद दरवाजे पर झंडा फहराता है रजब माह को ही, ठीक है, ये याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए रमजान। तो देखिए रमजान के माह में जो सबे कद्र जो है त्योहार मनाया जाता है, हालाँकि नाम जो है वो नहीं पूछा है अभी तक, और कुरान का धरती पर जो है वो अवतरण हुआ था इस माह और इसी महीने से जो है रोजे रखे जाते हैं, ये चीज आप याद रखें, ठीक है। मुसलमानों के जो रोजे हैं वह जो जुलाई का माह आता है हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग, तो इनका रमजान के माह में रोजे रखे जाते हैं। देखिए मुसलमानों के बहुत सारे त्योहार हैं, लेकिन हम केवल वही बात करेंगे जो आपके एग्जाम में आ सकें। बहुत सारी जो है शब्द जो है वो आपने कभी सुने भी नहीं होंगे, इस तरीके से इनके त्योहार जो है वो मनाए जाते हैं। तो उसके बाद देखिए बारह बफात 570 ईस्वी में मक्का में मोहम्मद साहब का हुआ था जन्म, ठीक है, हिजरी संवत 622 ईस्वी से और 570 ईस्वी को मक्का में मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था और इनके जन्म की खुशी में ही ये त्योहार मनाया जाता है, बारह बफात का त्योहार। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो त्योहार है मुस्लिमों का वह है ईद उल जुहा, ठीक है, ईद उल जुहा जिसे हम बकरा ईद के नाम से भी जानते हैं। और इस त्योहार के दिन जो है बकरा ईद के दिन हजरत इब्राहिम ने अपने पुत्र इस्माइल की कुर्बानी दी थी और जिनकी स्मृति में ये त्योहार मनाया जाता है और प्रतीक के रूप में बकरे की कुर्बानी दी जाती है, ठीक है। जिल्द हिज की दसवीं तारीख को मनाया जाता है ये त्योहार, ये भी आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। पूछा जाएगा एग्जाम में कि किस तारीख को मनाया जाता है ईद उल जुहा या बकरा ईद, तो जिल्द हिज की दसवीं तारीख को मनाया जाता है।
बकरा ईद। नेक्स्ट देखिए ईद उल फितर। तो ईद उल फितर मीठी ईद कहते हैं, सिवैया ईद कहते हैं। जब सिवैयाँ जो है वो बनाई जाती हैं इस दिन और रमजान माह में तीस दिन जो है रोजे रखे जाते हैं और रोजे पूरे होने पर अंतिम दिन जो है ये त्योहार जो है वो मनाया जाता है, ठीक है। ईद उल फितर जो है वो कब मनाया जाता है? जब हमने स्टार्टिंग में देखा था रमजान का माह में रोजे जो है प्रारंभ किए गए थे, तो वह जो रोजे हैं समाप्ति जैसे ही होती है तो ईद उल फितर का त्योहार मनाया जाता है। तो इस दिन जो है वो सेवैयां बनाई जाती हैं, नए जो है पोशाक मुस्लिम समाज के सभी लोग जो हैं वो पहनते हैं, मेल मिलाप करते हैं। नेक्स्ट देखिए सबे रात। श्रावण माह की चौदह तारीख को सबे रात आता है। तो सबे रात का जो त्योहार है ये बहुत खुशी का त्योहार होता है। मुस्लिम समाज में ऐसा माना जाता है कि इस दिन जो है सभी मानवों के कर्मों की जांच होकर उनके कर्मों के अनुसार उनके भाग्य का निर्धारण किया जाता है। तो इस त्योहार को जो है मुस्लिम समाज बहुत ही खुशी से मनाते हैं। तो मुस्लिमों के त्योहार जो हैं वो यहाँ पर पूरे होते हैं। हमने देखा मुहर्रम का जो माह होता है उस हिजरी संवत का जो पहला महीना, तो उस दिन जो है हजरत मोहम्मद साहब के जो नवासे हैं इमाम हुसैन शहीद हुए थे, तो उनकी स्मृति में जो है त्योहार मनाया जाता है। उसके बाद हमने देखा कि रजब की पहली से छठवीं तारीख तक मोइनुद्दीन चिश्ती जो है उनका उर्स जो है मेला अजमेर में लगता है। रमजान माह जो है जिस महीने से जो है रोजे प्रारंभ हो जाते हैं और उसके बाद जो है इनके रमजान के माह में जो तीस दिन के रोजे रखे जाते हैं तो उनकी जब समाप्ति होती है तो ईद उल फितर या मीठी ईद, सवैया ईद जो है ये मनाई जाती है, ठीक है। सबे रात हमने देख लिया कि सावन माह की चौदह तारीख को मनाई जाती है और मुस्लिमों का सबसे जो है खुशी का त्योहार जो है सबे रात होता है। फिर हमने बकरा ईद के बारे में भी देखा, ईद उल जुहा, और वह त्योहार जो है क्यों मनाया जाता है, क्योंकि उस दिन जो है जो इस्माइल थे, हजरत इब्राहिम के जो प्रिय पुत्र थे इस्माइल, तो उनकी कुर्बानी जो है वो है दी गई थी, तो उनकी स्मृति में मनाया जाता है बकरा ईद, ठीक है। तो चलिए उसके बाद जो है अंतिम जो पर्व रह गए हैं वह है सिंधी समाज के पर्व। तो चालीहा महोत्सव 16 जुलाई से 24 अगस्त तक मनाया जाता है और सिंध के बादशाह मृख शाह के जुल्मों से परेशान थे लोग, तो लोगों ने 40 दिन तक व्रत किया था, ठीक है। तो यहाँ पर मृख शाह के जुल्मों से परेशान होकर लोगों ने 40 दिन तक व्रत किया था, तो चालीहा चालीहा महोत्सव जो है वो मनाया जाता है और चालीसवें दिन झूलेलाल जी का अवतरण हुआ था, तो यहाँ इन्हें मुक्ति मिल जाती है।
नेक्स्ट देखिए चेटीचंड या झूलेलाल जयंती। तो चैत्र शुक्ल एकम को चेटीचंड या झूलेलाल जयंती मनाई जाती है और इन्हें वरुण का अवतार माना जाता है। तो ये दो लाइनें जो है वो आप याद रखेंगे। शब्द जो है वो आपने पहली बार ही सुने होंगे, लेकिन इनको जो है माइंड में रखना है और इतनी तो याद रख ही सकते हैं आप कि चैत्र शुक्ल एकम को यह त्योहार मनाया जाता है और वरुण का अवतार जो है इनको माना जाता है। थदड़ी या बड़ी सातम, तो भाद्र कृष्ण सप्तमी को बड़ी सातम या थदड़ी मनाई जाती है और सिंधी समाज का बासोड़ा जो है इस दिन मनाया जाता है। जिस तरीके से हम लोग हिंदुओं में बासोड़ा मनाते हैं और ठंडा भोजन जो है नेक्स्ट डे करते हैं, तो उसी तरीके से थदड़ी या बड़ी सातम जो है वो सिंधी समाज के लोगों द्वारा मनाया जाने वाला एक त्योहार है। असूचंड पर्व जो है झूलेलाल जी द्वारा जो है अंतर्ध्यान हो गए थे, तो इस वजह से यह त्योहार जो है मनाया जाता है। तो यहाँ आपके सिंधी समाज के पर्व जो है वह भी कंप्लीट होते हैं। और यहाँ सिंधी समाज के पर्व में से आप लोगों के लिए क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि चालिया महोत्सव, चेटीचंड महोत्सव, थदड़ी या बड़ी सातम या असूचंड पर्व जो है किस समाज से संबंधित है। ठीक है, ये त्योहार जो है वो किस समाज से संबंधित है, तब आपका आंसर क्या होगा, सिंधी समाज से संबंधित है। ठीक है, या फिर जो तीन जो है दे दिए जाएंगे इन पर्वों को सिंधी समाज के और एक हिंदुओं का दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि सिंधी समाज का इनमें से कौन सा पर्व नहीं है, तो यही यहाँ पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आज ये कंप्लीट होता है आपका त्योहारों का चैप्टर और हिंदुओं के त्योहार जो है वो आपको विशेष तौर पर बहुत अच्छे तरीके से याद रख लेने हैं, क्योंकि हिंदुओं के त्योहार में से ही आज तक जो है वो क्वेश्चन पूछा गया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.